Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, आज के सेशन में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग अमेंडमेंट्स को कर रहे हैं। हर साल एक से दो क्वेश्चन हर पेपर में पूछा जा रहा है कि कौन सी अमेंडमेंट में क्या हुआ था, तो हम एक ही वीडियो में सारी अमेंडमेंट्स को कवर कर रहे हैं ताकि आपको जगह जगह भटकने से बच जाएगा। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं कि ParchamClasses ने आप लोगों के लिए ये सवाल नाम की current affair objective book launch की है, जिसमें आपको सॉफ्ट कॉपी मिलेगी इस बुक की। ये बुक आपको क्वार्टरली बेसिस पे मिलेगी। Parcham ऐप से आप लोग इसको खरीद सकते हैं। जो स्टूडेंट इसका सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं उनको Parcham, Parcham ऐप पर ये सुविधा मिलेगी, और जो स्टूडेंट इसका सब्सक्रिप्शन नहीं ले रहे हैं वो भी इसको एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन उनको ParchamClasses डॉट इन से क्वार्टरली बेसिस पे इसको डाउनलोड करना होगा। और जो स्टूडेंट सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं पूरा का पूरा एनुअल कंपाइलेशन उनको मिल जाएगा। तो ये सवाल नाम की करंट अफेयर बुक है जो आप लोगों के लिए ParchamClasses ने लॉन्च की है। आप लोग ऐप पर जाके इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये कोर्स चल रहा है SSC जनरल अवेयरनेस का course, GK, history, polity, geography, economy सब कुछ कवर करवाया जा रहा है। एक कोर्स चल रहा है इकोनॉमी का जो बिल्कुल जीरो से हाई लेवल तक का होगा। दोनों ही कोर्सेज पे अगर आपको कुछ छूट चाहिए then use code Payal ten to get ten percent extra off. ठीक है, तो अभी हम अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। टॉपिक के अंदर, टॉपिक का नाम क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी अमेंडमेंट्स। अब कौन-कौन सी अमेंडमेंट हुई है उससे पहले अपने को ये जानना है कि ये अमेंडमेंट का प्रोसीजर क्या है और कहां से हमने इसको कॉपी किया था। हर टॉपिक से पहले मैं बताती हूँ कौन से पार्ट की हम बात कर रहे हैं, कौन से आर्टिकल की हम बात कर रहे हैं और कौन से देश से हमने ये बोरो किया है। तो ये तीन चीजें हमको इसके बारे में भी पता होनी चाहिए कि जो अमेंडमेंट है, जो अमेंडमेंट है वो हमने आर्टिकल 368 के अंदर ये पूरा प्रोसीजर लिखा हुआ है कि किस तरीके से संविधान में संशोधन होगा यानी अमेंडमेंट होगा। ये पार्ट 20 की बात चल रही है, पार्ट 20 की बात चल रही है और ये हमने साउथ अफ्रीका से, ये पूरा प्रोसीजर जो है ये हमने साउथ अफ्रीका से बोरो किया है। अब क्या प्रोसीजर साउथ अफ्रीका ने भारत को समझाया है या भारत ने आर्टिकल 368 में क्या प्रोसीजर अपनाया है उसकी हम बात करते हैं। देखिए, भारत ने क्या कहा है कि जो बिल होगा, संविधान को बदलने का बिल होगा, सबसे पहले तो इसको रिप्रेजेंट कौन करेगा? तो कोई भी गवर्नमेंट बिल, कोई भी गवर्नमेंट मेंबर यानी कोई मिनिस्टर या कोई भी प्राइवेट मेंबर, कोई भी इसको रिप्रेजेंट कर सकता है। अब ये गवर्नमेंट मेंबर कौन होते हैं या ये प्राइवेट मेंबर कौन होते हैं, ये मैंने आपको टाइप्स ऑफ बिल की वीडियो में बताया है। जिसने नहीं देखी एक बार वो जाके जरूर देख लेना। टाइप्स ऑफ बिल में मैंने बताया है गवर्नमेंट मेंबर बिल कौन से होते हैं, प्राइवेट मेंबर क्या होता है। तो कोई भी इसको इंट्रोड्यूस कर सकता है, यानी इसका इंट्रोडक्शन हो गया।
अब अगला सवाल ये आएगा कि इसका इंट्रोडक्शन कहाँ पे होगा, इंट्रोडक्शन कहाँ पे होगा, कौन से हाउस में, लोकसभा या राज्यसभा में। तो आप इसको लोकसभा या राज्यसभा कहीं भी इसको इंट्रोडक्शन कर सकते हो, इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हो कि संविधान को बदलने का बिल आप ला सकते हो लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी, किसी में भी जिसमें आपका मन करे। अब इसमें आने के बाद देखा जाएगा ये अमेंडमेंट कैसा है, ये अमेंडमेंट फेडरल स्ट्रक्चर को प्रभावित कर रहा है या नहीं, फेडरल स्ट्रक्चर को प्रभावित करता है या नहीं, इस पे इंपैक्ट डालता है या कोई इंपैक्ट नहीं है, फेडरल स्ट्रक्चर पे कोई इंपैक्ट नहीं है, कोई इंपैक्ट है या कोई इंपैक्ट नहीं है। अब ये देखना है अपने को कि फेडरल स्ट्रक्चर पे यानी कि राज्यों के ऊपर कोई प्रभाव उस बदलाव से पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। अगर उसको राज्य सरकार से, मतलब राज्य सरकारों पर उस बदलाव से कोई प्रभाव पड़ेगा, अगर इंपैक्ट, यस इंपैक्ट पड़ रहा है, तो इसमें अपने को क्या चाहिएगा, लोकसभा से भी आपको special majority की जरूरत होगी, यानी टोटल स्ट्रेंथ का टू थर्ड वोट आपको चाहिएगा। टोटल स्ट्रेंथ का टू थर्ड वोट, यानी कि क्या कह सकती हूं मैं, 545 की टू थर्ड वोट आपको लोकसभा से चाहिएगी। राज्यसभा से भी आपको टू थर्ड वोट चाहिए टोटल स्ट्रेंथ की, यानी special majority चाहिए। और 50% स्टेट से भी आपको एक्सेप्टेंस चाहिए उसके बारे में, अगर उस बदलाव से राज्य पर प्रभाव पड़ रहा है तो। मान लीजिए उस बदलाव से राज्य पर प्रभाव नहीं पड़ रहा तो लोकसभा से आपको टू थर्ड वोट चाहिए और राज्यसभा से टोटल स्ट्रेंथ का टू थर्ड वोट चाहिए, फिर हम स्टेट से नहीं पूछेंगे। इन दोनों ही प्रोसीजर से हमने ये मान लीजिए पूरी प्रोसेस अपना ली। अब इसके बाद मैटर कहाँ जाएगा, इसके बाद मैटर जाएगा प्रेसिडेंट के पास। इसके बाद मैटर चला गया कहाँ पे, मैटर आ गया आपका प्रेसिडेंट के पास। अब प्रेसिडेंट क्या-क्या कर सकते हैं, प्रेसिडेंट उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं, अगर एक्सेप्ट कर लिया, साइन कर दिए तो वो एक्ट बन जाएगा। प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते, रिजेक्ट नहीं कर सकते, प्रेसिडेंट को एसेंट देना ही पड़ेगा। प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते, प्रेसिडेंट को वो एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो ये प्रेसिडेंट के पास पावर है। आपको ये याद रखना है कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों से special majority की हमको नीड होगी। अगर एक भी हाउस उस बात को मना कर रहा है, एक भी हाउस उस बात को मना कर रहा है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पास नहीं होगा। यानी कि यहां कोई ज्वाइंट सेशन नहीं हो सकता, नो ज्वाइंट सेशन, क्योंकि दोनों से अपने को अलग-अलग पास करवाना है वो बिल। इस बात को याद रखोगे। एक और की पॉइंट आपको याद रखना है, इसको इंट्रोड्यूस करते वक्त प्रेसिडेंट का परमिशन नहीं चाहिए, no prior approval of president, no prior approval of president, president का कोई अप्रूवल नहीं चाहिए।
इंट्रोड्यूस करते वक्त फाइनली तो साइन तो चाहिएंगे ही उनके एक्ट बनाने के लिए। तो ये पूरी प्रोसेस होती है संविधान को बदलने की, ठीक है। आपको स्टेट की मेजोरिटी की जरूरत है नहीं है, वो डिपेंड करता है कि आप बदलाव कैसा कर रहे हो। अब एक बार हम यहाँ देख लेते हैं, आर्टिकल 368 पार्ट 20 की ये बात हो रही है। साउथ अफ्रीका से हमने ये पूरा प्रोसीजर लिया है। इसके अंदर क्या होता है, 1973 में केशवानंद भारती केस आता है। 1973 में केशवानंद भारती केस आता है और केशवानंद भारती केस में कहा आप संविधान का कोई भी हिस्सा बदल सकते हो लेकिन संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर आप नहीं बदल सकते। कुछ भी बदल सकते हो लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर आप नहीं बदल सकते constitution का, ठीक है। हमारा जो संविधान है ना तो अमेरिका की तरह बहुत रिजिड है, ना ही ब्रिटेन की तरह बहुत सॉफ्ट है, फ्लेक्सिबल भी बहुत ज्यादा नहीं है और अमेरिका की तरह रिजिड भी बहुत ज्यादा नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि बदलने में बहुत ही दिक्कत हो रही है और ऐसा भी नहीं है कोई भी उठा के इसको बदल दे। एक पर्टिकुलर प्रोसीजर चाहिए, पर्टिकुलर नंबर ऑफ वोट्स चाहिए, उसके बाद हम अपने constitution के अंदर अमेंडमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमको ये देखना है, ये पूरा प्रोसेस मैंने यहाँ पे जो आपको समझाया वही है कि आप पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हो लेकिन किसी विधानसभा में इसका इंट्रोडक्शन नहीं होगा। दूसरा, कोई भी मिनिस्टर या प्राइवेट मेंबर इसको इंट्रोड्यूस कर सकता है। It does not require prior permission of president. फिर उसके बाद special majority की आपको जरूरत पड़ेगी, ठीक है। ईच हाउस को बिल सेपरेट पास करना पड़ेगा, जॉइंट सिटिंग का कोई भी प्रोविजन यहाँ नहीं होगा। उसके बाद अगर ये फेडरल प्रोविजन को छेड़ रहा है तो आपको half of the state, 50% state की भी जरूरत लगेगी, ठीक है। दोनों हाउस जब उसको रेटिफाई कर दे फिर ये प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए बिल भेजा जाएगा। प्रेसिडेंट को इस पे एसेंट देना ही पड़ेगा, मस्ट गिव हिज एसेंट। वो इसको अपने पास पकड़ के नहीं बैठ सकता बिल को और ना ही वो रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकता। प्रेसिडेंट के एसेंट के बाद जो बिल है वो एक्ट बन जाएगा। इस तरीके से पूरा constitution अमेंड हो जाता है। पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया। अब एक एक करके सारी अमेंडमेंट्स की बात करते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है। फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 क्या कहता है, देखो मैं सारी ना करवा के जो भी इंपॉर्टेंट, जो भी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है जिनकी पेपर में पूछे जाने की, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं केवल उन्हीं अमेंडमेंट्स को लेके आई हूं आपके सामने। तो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट क्या कहता है, इससे क्या हुआ, सोशली और backward class first amendment act 1951 में हुआ है। 1950 में संविधान लागू हुआ है और इक्यावन से ही बदलाव शुरू हो गया था। अब देखो इसमें एक तो क्या किया गया, एक तो इसमें यह किया गया कि स्टेट को स्पेशल प्रोविजन सोशली और बैकवर्ड क्लास बनाने के लिए एम्पावर कर दिया कि आप एससी के लिए, आप बैकवर्ड क्लास के लिए, एसटी के लिए, इनके लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन चाहें तो कर सकते हैं। आरक्षण की शुरुआत हो गई। नाइन्थ शेड्यूल वाज एडेड, नौवां शेड्यूल ऐड हो गया, ठीक है। नाइन्थ शेड्यूल में क्या कह दिया, जो भी बिल, जो भी बात, जो भी मुद्दा नाइन्थ शेड्यूल के अंदर शामिल हो गया, मतलब इसका मतलब क्या हुआ, अब उस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, COURT चेक नहीं कर सकती वो सही है या गलत है। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या होने लगा, बहुत सारे बिल जो है नाइन्थ शेड्यूल में शामिल होने लगे जुडिशियल रिव्यू से बचाने के लिए। तो सुप्रीम COURT ने क्या कर दिया, 1973 के बाद जितने भी बिल नाइन्थ शेड्यूल में ऐड हुए हैं उनका जुडिशियल रिव्यू होगा, उनको सुप्रीम COURT चेक करेगा। ठीक है, तो नाइन्थ शेड्यूल ऐड कर दिया। चौथी अमेंडमेंट एक्ट 1955 से कुछ और चीजें नाइन्थ शेड्यूल में डाल दी। सत्रहवें संशोधन 1964 से 44 और कानून नौवें शेड्यूल में डाल दिया। ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1972 से दो केरला के लैंड रिफॉर्म के एक्ट नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिए। थर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1974 से 20 मोर लैंड टेन्योर और लैंड रिफॉर्म के एक्ट जो है नाइन्थ शेड्यूल में ऐड कर दिए। क्यों कर रहे थे? इसलिए ताकि ये जुडिशियल रिव्यू से बच जाए, COURT इनके ऊपर कुछ ना कह सके। लेकिन जब देखा गया कि लोग इसका मिसयूज करने लगे, जुडिशियल रिव्यू से बचने के लिए ये चीजें इसमें शामिल हो रही है, तो क्या कह दिया कि ये गलत है और 1973 के बाद जितने भी कानून शामिल हुए हैं उनका जुडिशियल रिव्यू होगा। ये फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की बातें हैं। इसके अंदर और क्या बदलाव किया गया, तीन ग्राउंड 19(1 यानी कि आपके स्पीच और एक्सप्रेशन की जो ताकत है, freedom of speech and expression, उसके ऊपर तीन रेस्ट्रिक्शंस और लगा दी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। आप वो बातें नहीं बोल सकते जिससे पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो, आप वो बातें नहीं बोल सकते जिससे फॉरेन स्टेट के साथ फ्रेंडली रिलेशन खराब हो, आप वो बातें नहीं बोल सकते जिससे कोई ऑफेंस इंसाइट हो जाए। तो आपके ऊपर तीन रिस्ट्रिक्शन और लगा दी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1952 का, इसमें क्या कहा गया कि जो लोकसभा का रिप्रेजेंटेशन है that was readjusted stating that one member can represent even more than साढ़े सात लाख पीपल। ये क्या कह रहा है, 7.5 लाख पीपल से ज्यादा लोगों के ऊपर एक रिप्रेजेंटेटिव हो सकता है। ये बात कह दी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1952। सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956 का वेरी इंपॉर्टेंट, एक तो यूनियन टेरिटरी का इंट्रोडक्शन हो गया कि UT क्या होती है। जब मैं आपको स्टेट की UT करवा रही थी या स्टेट का फॉर्मेशन करा रही थी इंडिया का, वहां मैंने आपको बताया पहले चार कैटेगरी थी स्टेट की, A B C D. Seventh constitutional amendment act से ये चार कैटेगरी हटा के दो ही कैटेगरी बना दी, स्टेट की और UT की। हमने क्या किया, 14 स्टेट बना दिए और 6 यूनियन टेरिटरी बना दी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1956 से। और ये कह दिया जो हाई COURT है, एक हाई COURT दो या दो से ज्यादा राज्यों के लिए कॉमन भी हो सकती है, जैसे हरियाणा और पंजाब के लिए कॉमन हाई COURT चंडीगढ़ है। तो ये कह दिया एक या एक से ज्यादा स्टेट्स के लिए एक कॉमन हाई COURT हो सकती है सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956 से। नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1960, इसने क्या किया कि पाकिस्तान के साथ भारत की टेरिटरी का एग्रीमेंट साइन कर लिया, 1958 में ही कर लिया था। लेकिन नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1960 से जो बेरूबरी नाम की जगह थी वेस्ट बंगाल की, वो पाकिस्तान को दे दी गई। टेंथ अमेंडमेंट एक्ट 1961, दादरा नगर एंड हवेली, इसको भारत की यूनियन टेरिटरी की तरह इंडिया में इनकॉर्पोरेट कर लिया। Very important twelfth constitutional amendment act, Goa, Daman और दीव को इंडियन यूनियन में एज यूनियन टेरिटरी इनकॉर्पोरेट कर लिया। पहले इस पे पोर्टुगीज का कब्जा था, गोवा, दमन और दीव को। उसके बाद थर्टींथ अमेंडमेंट एक्ट 1962 का नागालैंड को स्पेशल स्टेटस दे दिया अंडर आर्टिकल 371 ए। उसके बाद फोर्टींथ अमेंडमेंट एक्ट 1962 का पौंडीचेरी को भारत की यूनियन में शामिल कर लिया, इसके ऊपर फ्रेंच लोगों का कब्जा था। जो हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, गोवा, दमन दीव, पुडुचेरी, जो पहले UT होते थे, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा और गोवा पहले UT होते थे, आज के दिन स्टेट हैं। दमन दीव, पुडुचेरी आज भी UT है, इनको लेजिस्लेचर दे दिया, इनकी अलग से विधानसभा बना दी फोर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1962 से। नाइनटीन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1966, इलेक्शन ट्रिब्यूनल का सिस्टम हटा के हाई कोर्ट्स ही इलेक्शन पिटीशंस को सुनेंगे ऐसा कह दिया। ट्वेंटियथ के बाद twenty first amendment act 1967, Sindhi language को भारत की आठवीं अनुसूची में शामिल कर दिया। एट्थ स्केड्यूल में आज के दिन 22 लैंग्वेज है, शुरुआत में 14 थी, ये 15वीं लैंग्वेज ऐड हो गई है 1967 में, सिंधी लैंग्वेज ऐड हो गई है। अब ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1971 ऐसा कह दिया कि कोई भी अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल होगा तो प्रेसिडेंट उसको रिजेक्ट या रिकंसीडर के लिए नहीं भेज सकता, प्रेसिडेंट को उसका एसेंट देना ही पड़ेगा। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1971 से ऐसा कर दिया। Twenty fifth amendment act 1971 fundamental right to property इसको कर्टेल कर दिया। अभी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 से क्या किया था, इसको, इसको 300 ए में ले गए थे, यहाँ पे इसको कर्टेल कर दिया nineteen twenty fifth amendment act 1971 से। ट्वेंटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 1971 से जो प्रीवी पर्स या प्रिविलेजेस थे, प्रीवी पर्स क्या था, जो हमारे राजा होते थे अंग्रेज लोग उनको पेंशन देते थे। तो जिस समय प्रिंसली स्टेट्स को भारत के अंदर शामिल किया जा रहा था, वल्लभ भाई पटेल ने ये कहा कि हम तुमको ये पेंशन देते रहेंगे अंग्रेजों की तरह, तुम भारत में शामिल हो जाओ। तो ये जो पेंशन थी इसको एबॉलिश कर दिया गया, जिसको कहते हैं प्रीवी पर्स को एबॉलिश कर दिया 1971 में ट्वेंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट से।
उसके बाद थर्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1972 का, लोकसभा की सीट पहले 525 होती थी, फिर 545 हो गई। थर्टी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट 1974 का, जो सिक्किम का स्टेटस है वो प्रोटेक्टोरेट स्टेट का था। प्रोटेक्टोरेट स्टेट का मतलब तुम हमारे फॉरेन अफेयर्स, एक्सटर्नल अफेयर्स को संभाल लो, बाकी सब कुछ हम संभाल लेंगे। ये प्रोटेक्टोरेट स्टेट था। इसको प्रोटेक्टोरेट से हटा के हमने एसोसिएटेड स्टेट बना दिया, यानी कि आपके लोग हमारे यहाँ की पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स में हिस्सा ले सकते हैं, बैठ सकते हैं, वोटिंग नहीं करेंगे, यानी हमने उनको एसोसिएट स्टेट बना दिया। फिर थर्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 1975 से सिक्किम को फुल फ्लेजेड राज्य बना दिया भारत का, 21वां राज्य भारत का बना दिया। फोर्टियथ अमेंडमेंट एक्ट 1976 का पार्लियामेंट को एम्पावर कर दिया कि टाइम टू टाइम आप भारत की टेरिटोरियल पानी, कॉन्टिनेंटल शेल्फ और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन और मैरीटाइम जोन के चीजों को पार्लियामेंट जो है इस जोन के अंदर रूल्स बना सकता है। जैसे ये समुद्र है तो इसके लगभग 200 नॉटिकल माइल तक ये अपना इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। इस जमीन के नीचे जितना भी कुछ मिलता है वो सब पार्लियामेंट का ही होगा, भारत सरकार का होगा। ऐसी बातें फोर्टियथ अमेंडमेंट एक्ट 1976 से की गई। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 में इतनी सारी डिटेल्स हैं कि आप 1976 का फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ है उससे संविधान का वन थर्ड हिस्सा बदल गया था। इस वजह से इस कॉन्स्टिट्यूशनल को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। मैं आपको डिटेल में नहीं लेके जा रही फोर्टी सेकेंड से क्या-क्या हुआ, क्योंकि बहुत सारी चीजें हुई थी, ठीक है। मैं बस आपको बता रही हूँ मिनी कॉन्स्टिट्यूशन इसको कहते हैं। जब भी आपको कुछ गैस करना हो तो जितनी चीजें लागू हुई है उसमें से मैक्सिमम चीजें फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 से लागू हुई है, और जितनी चीजें रिपील हुई है उसमें से 85% आंसर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 का होता है, जिसको जनता गवर्नमेंट ने, मोरारजी देसाई ने इंट्रोड्यूस किया था, और इसके अंदर भी भारतीय संविधान का बहुत बड़ा हिस्सा बदल दिया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 से। क्या-क्या हुआ मैं इस डिटेल में नहीं जा रही। फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985, टेंथ स्केड्यूल को ऐड कर दिया, 1985 का ये अमेंडमेंट एक्ट था। इसे एंटी डिफेक्शन लॉ इंट्रोड्यूस किया गया, दल बदल का कानून जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद sixty first amendment act 1989, very important, जो हमारी वोटिंग की एज है वो 21 से घटा के 18 कर दी गई लोकसभा के इलेक्शन के लिए और लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन के लिए, 21 से घटा के 18 कर दी। सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट 1990 का जो मल्टी मेंबर नेशनल कमीशन था एससी एसटी का वो इस्टेब्लिश कर दिया।
और जो स्पेशल ऑफिसर बनाए हुए थे इस कमीशन के बैठने से पहले भारत में स्पेशल ऑफिसर थे एससी और एसटी को लेके, उनको रिमूव कर दिया गया, उनको हटा दिया गया। उसके बाद sixty ninth amendment act very important, जो यूनियन टेरिटरी था दिल्ली का, इसका नाम बदल के नेशनल कैपिटल टेरिटरी कर दिया, एनसीटी कर दिया, ठीक है। और इसको खुद की एक विधानसभा दे दी सत्तर मेंबर की, और जो विधानसभा का मंत्री परिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगा वो सात मेंबर्स का होगा, ऐसा कह दिया। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1992 से के एम एन ऐड किया गया, यानी कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली लैंग्वेज आठवीं अनुसूची में ऐड कर दी। चौदह के बाद सिंधी एक भाषा ऐड की थी, ठीक है। उसके बाद 1992 में तीन भाषा के एम एन, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली ये भी ऐड कर दी, यानी 18 भाषा अब आठवीं अनुसूची में हो गई। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से पंचायती राज इंस्टीट्यूशन स्थापित कर दिया, पार्ट नाइन भारतीय संविधान में ऐड कर दिया और ग्यारहवीं अनुसूची भारतीय संविधान में ऐड कर दी, पंचायती राज को रिकॉग्निशन मिल गई। Seventy fourth constitutional amendment act 1992 का म्यूनिसिपैलिटीज ऐड कर दी, यानी अर्बन लोकल बॉडीज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया पार्ट नाइन ए और ट्वेल्थ स्केड्यूल के अंडर। एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट 1976 2002 का, इसने एजुकेशन रिलेटेड सारे काम किए। आर्टिकल 45 में बदलाव किया, यानी बच्चों को 6 से 14 वर्ष के बच्चों को कंपलसरी एजुकेशन देने की बात आर्टिकल 45 में की। आर्टिकल 21 ए शामिल किया जिसमें राइट टू एजुकेशन की बातें की गई, ये हमारा फंडामेंटल राइट बनाया। और fundamental duty, eleventh fundamental duty add हुई, जिसमें कहा गया कि जितने भी गार्जियन हैं, जितने भी अभिभावक हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाए, यानी आर्टिकल 51 ए के अंदर भी बदलाव हुआ, इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी ऐड कर दी। तो एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो है वो सारा का सारा पढ़ाई से रिलेटेड है। एटी एट्थ अमेंडमेंट एक्ट, ये क्वेश्चन पूछा भी हुआ है पहले। Eighty eighth amendment act service tax को इंट्रोड्यूस कर दिया अंडर आर्टिकल 268 ए, ठीक है। और ये कहा कि ये जो सर्विस टैक्स होगा इसको यूनियन गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी, ठीक है, और फिर बंटवारा होगा स्टेट के साथ। नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2003 का, इसने बीडीएमएस, बीडीएमएस यानी 18 भाषा के बाद चार भाषा और ऐड हो गई, 22 भाषा हो गई। बीडीएमएस मतलब बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली, ये चार भाषा भी आठवीं अनुसूची में ऐड कर दी और भाई अब भाषा हो गई 22। नाइन्टी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट 2009 का, जो एस सी एस टी की सीटें हैं रिजर्वेशन की, वो एक्सटेंड कर दी गई लोकसभा में। एंग्लो इंडियंस को स्पेशल प्रोविजन दे दिया गया लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, यानी आर्टिकल 334 में। और 2020 के बाद, हमने 2020 तक इसको बढ़ाने की बात की थी 2009 में कि आने वाले 10 सालों तक ये रिजर्वेशन एस सी एस टी का रहेगा और एंग्लो इंडियंस को ऐसे ही नॉमिनेट करते रहेंगे। लेकिन 2020 में इस प्रोविजन को एबॉलिश कर दिया और कह दिया कि अब एंग्लो इंडियंस की जरूरत नहीं है, ठीक है, मतलब ऑलरेडी उनका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन है, अलग से नॉमिनेशन की जरूरत नहीं है। 97th अमेंडमेंट एक्ट 2011, कोऑपरेटिव सोसाइटीज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया under article 19(1C and article 43B। DPSP और फंडामेंटल राइट में कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया कोऑपरेटिव सोसाइटीज का आर्टिकल 19 और 43B में। एक न्यू पार्ट, पार्ट नाइन्थ बी भी ऐड कर दिया गया कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए। हंड्रेड अमेंडमेंट एक्ट, इस समय प्रणब मुखर्जी हमारे देश के मुख्य राष्ट्रपति हैं, हमारे देश के राष्ट्रपति हैं प्रणब मुखर्जी 2015 में। इसके, इसके अंदर क्या कहा गया कि जो लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ 1974 का इंडिया और बांग्लादेश के बीच, उन दोनों ने अपने अपने एनक्लेव टेरिटरी जो है वो एक्सचेंज कर ली थी। भारत ने उनसे लगभग 51 एनक्लेव्स लिए थे और 111 एनक्लेव्स दिए थे। 101वां संवैधानिक संशोधन ये जीएसटी को भारत के अंदर इंट्रोड्यूस करता है, ठीक है। 102nd अमेंडमेंट एक्ट 2018 का कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया national commission for backward class को। National commission for backward class को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल जाता है 102nd अमेंडमेंट एक्ट 2018 में आर्टिकल 338 ए के अंडर, ठीक है। उसके बाद 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को, economic and weaker section category को up to 10% reservation in education and in employment, ये बातें करने के लिए ये 103rd अमेंडमेंट एक्ट आता है। 104th अमेंडमेंट एक्ट जो है उसने एस सी एस टी की सीट की जो डेडलाइन है उसको एक्सटेंड कर दिया आगे आने वाले 70 इयर्स टू 80 इयर्स तक, ठीक है, फ्रॉम 70 इयर्स टू 80 इयर्स, 10 साल और एक्सटेंड कर दिया कि एस सी एस टी की जो सीटें हैं वो अभी और रिजर्व रहेंगी लोकसभा में भी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भी। और क्या किया गया 104th अमेंडमेंट एक्ट से, जो लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट होते थे प्रेसिडेंट के द्वारा और लेजिस्लेटिव असेंबली में एक एंग्लो इंडियन गवर्नर के द्वारा नॉमिनेट होता था, उन दोनों को हटा दिया। अब कोई नॉमिनेशन एंग्लो इंडियन की कम्युनिटी के लिए लोकसभा में या लेजिस्लेटिव असेंबली में प्रेसिडेंट के द्वारा नहीं होगा।
ये सारी अमेंडमेंट थी जिसके बारे में हमने बात की। Now let us move to question of the day. Which of the following amendment abolishes privy purse? आपको बताना है प्रिवी पर्स जो पेंशन मिलती थी राजाओं को कौन सी अमेंडमेंट से हटाया? ट्वेंटी फोर्थ, ट्वेंटी फिफ्थ, ट्वेंटी सिक्स्थ या ट्वेंटी एट्थ? ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, ये क्वेश्चन ऑफ द डे है। एक स्टूडेंट की रिकमेंडेशन मैंने मानी, मुझे अच्छा लगा, उन्होंने कहा question of the day series से होगा और एक out of the series question पूछना मैडम जो आपने नहीं बताया लेकिन हमें उस क्वेश्चन के बारे में पता होना चाहिए, ऐसा क्वेश्चन पूछना। Question out of the series ये क्या है कि प्रियम्बल का जो आइडिया है वो हमने कहाँ से लिया था? ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से, यूएसए से, जापान से या आयरलैंड से? तो उम्मीद करती हूँ आप इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर कमेंट सेक्शन में करोगे। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, take care.